टीआरबी कॉइन के अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट आने वाला है। बहुत सारे टोकन अनलॉक्स यहाँ पे होने वाले हैं, जिसके बाद उन कॉइन्स के अंदर हम शॉर्ट करके अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं, जैसे कि एवो कॉइन में हमने बनाया था। एंड तीसरी तरफ यहाँ पे इथेरियम के ईटीएफ को लेके न्यूज़ आने वाली है कि अप्रूवल मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आने वाले 24 घंटे के अंदर यहाँ पे होनी है। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। जो भी आपके क्वेश्चन है कल आपने कमेंट्स के अंदर पूछे थे, उन सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगा। आपके जितने भी फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स है सबका एनालिसिस आपको आज की इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपका कोई और क्वेश्चन रह जाता है या आपने पूछा नहीं था तो आज इस वीडियो के कमेंट्स में पूछ लेना। कल वाली वीडियो में नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं जरूर कवर करूंगा आपका जो भी सवाल होगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं टेलर कॉइन यानी कि टीआरबी कॉइन के साथ, जो कि लास्ट वन डे के अंदर, लास्ट 24 आवर्स के अंदर यहाँ पे 13% तक रैली कर चुका है। हालांकि बिटकॉइन साइडवेज देखने को मिल रहा है उसके बावजूद भी। अभी करंटली अगर आप इसका प्राइस को देखोगे तो फोर आवर चार्ट के अंदर यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन ले रहा है, ठीक है। एंड अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होती है, that means कि सीधा सीधा हम बोल सकते हैं अगर यहाँ पे जो आप लेवल देख रहे हो 125 डॉलर का, इसके ऊपर फोर आवर कैंडल क्लोजिंग होती है तो यहाँ से जो नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा वो अराउंड अराउंड 148 डॉलर का हमें देखने को मिलेगा। यानी कि लगभग लगभग अगर इसके ऊपर फोर आवर कैंडल क्लोजिंग हो गई तो यहाँ से कम से कम अगर आप कैलकुलेट करोगे तो हमें 15% का और पंप देखने को मिलेगा। एंड अगर 148 डॉलर्स के ऊपर फोर आवर कैंडल क्लोजिंग होती है then हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे 200 डॉलर का भी रह सकता है टीआरबी कॉइन को लेके। उसके अलावा अगर यहाँ पे एक प्रॉपर रिजेक्शन आता है, जिसके चांसेस अभी थोड़े कम दिख रहे हैं because चौथी बार ये टेस्ट कर रहा है ट्रेंड लाइन को, तो ब्रेकआउट के चांसेस ज़्यादा है यहाँ पे। अगर बीटीसी नहीं गिरता है तो यहाँ पे ब्रेकआउट आने के चांसेस 90% है। एंड अगर बीटीसी के अंदर फॉल आता है फिर यहाँ पे हमें एक रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। एंड उसके बाद टीआरबी गिर के लगभग 106 103 डॉलर के आसपास आ सकता है, जहाँ पे मैंने लास्ट टाइम भी आपके साथ डिस्कशन करा था कि ये एक वो लेवल रहेगा जहाँ से यहाँ पे रिवर्सल के चांसेस बनेंगे। फिलहाल के लिए अभी अगर आपको एंट्री लेनी है टीआरबी कॉइन के अंदर तो इसका ब्रेकआउट का वेट करना। 125 के ऊपर जैसे ही फोर आवर के अंदर क्लोजिंग हो उसके बाद यहाँ पे एंट्री बन जाएगी टीआरबी कॉइन के अंदर बाइंग की। अभी लेना चाहो अभी भी ले सकते हो, थोड़ा रिस्की रहेगा आपका स्टॉप लॉस। अगर आप अभी ले रहे हो तो मेक श्योर 110.1 के पास या फिर अराउंड अराउंड 112 डॉलर के आसपास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए अगर 2x leverage के साथ आप यहाँ पे लॉन्ग कर रहे हो टीआरबी कॉइन को अभी के लिए। ना बात करें टीआरबी कॉइन के डेली चार्ट के बारे में तो यहाँ पे ऑल ओवर एक रेंज मूवमेंट ही कर रहा है। इसके हिसाब से अगर यहाँ पे 132 डॉलर जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, इसके ऊपर अगर एक बार डेली कैंडल क्लोजिंग हो गई तो फिर यहाँ से नेक्स्ट टारगेट जो टीआरबी कॉइन का रहेगा वो हमें अराउंड अराउंड 250 या 260 डॉलर के आसपास देखने को मिल सकता है। डेली चार्ट के अंदर ऑल ओवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है 132 डॉलर का, जिसके ब्रेकआउट के बाद एक कंटिन्यू रैली हमें देखने को मिल सकती है टीआरबी कॉइन के अंदर, because last कुछ आप देख सकते हो मंथ से काफी हैवी रेजिस्टेंस एरिया ये रहा है टीआरबी कॉइन के लिए। बाकी बात करें टीआरबी कॉइन की बाइंग रेंज की, तो मेरे हिसाब से जो इस समय पे टीआरबी कॉइन का अच्छा बाइंग एरिया है वो 90 डॉलर से 104 डॉलर का है। इन दोनों लेवल्स पे अगर आपको कहीं पे मिलता है तो टीआरबी कॉइन के अंदर एक्चुअल में एक बाय बनेगा जो कि अंडर वैल्यू वाला बाय होगा। तो ऑल ओवर यही अपडेट था टीआरबी कॉइन को लेके। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे बिटकॉइन अपडेट की। बिटकॉइन के अगर आप डेली चार्ट को देखते हो, लास्ट टाइम जैसे कि मैंने आपके साथ डिस्कशन करा था कि यहाँ पे जो एक हैवी रेजिस्टेंस हमारे पास था सिक्सटी फोर सिक्स हंड्रेड डॉलर का, वो यहाँ ब्रेकआउट हो चुका है एंड प्राइस करंटली एक साइडवेज मूवमेंट कर रहा है। अब बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि यहाँ पे मंडे को, जो कि हमारा मंडे वाला दिन होता है जब मार्केट खुलती है, यूएस मार्केट भी खुलती है, इंडियन स्टॉक मार्केट भी खुलती है, वहाँ पे एक रैली हमें देखने को मिल जाए। ज़्यादातर हमने देखा है कि संडे की रात में हमें एक बड़ी रैली देखने को मिलती है, फिर मंडे को मार्केट पॉजिटिव रहती है। तो वही एक्सपेक्टेशन मेरी अभी है यहाँ पे बिटकॉइन को लेके। एंड बिटकॉइन को लेके मैं पॉजिटिव हूँ। सेवेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बिटकॉइन हिट करेगा आने वाले कुछ घंटों के अंदर, अड़तालीस घंटे या चालीस घंटे के अंदर हम मान सकते हैं। वहीं दूसरी ओर अगर हम बिटकॉइन का फोर आवर चार्ट को देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिटकॉइन ने एक इस लेवल पे रेंज मूवमेंट करा, फिर ब्रेकआउट करा, अभी टोटली रेंज मूवमेंट के अंदर दोबारा यहाँ पे जा चुका है। अब देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बिटकॉइन को यहाँ से रैली करना है, तो यहाँ पे ये एरिया जो था लास्ट टाइम वाला सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर, इसके ऊपर बिटकॉइन का प्राइस मेंटेन रहा है, ठीक है। इसके ऊपर जब तक प्राइस है चांसेस रहेंगे यहाँ पे रैली करने के, एंड एक बार अगर प्राइस इसके नीचे चला गया, इसके नीचे कैंडल क्लोजिंग हो गई तो दोबारा से हमें क्रैश देखने को मिल सकता है। तो क्रैश के चांसेस तब बनेंगे जब हम यहाँ पे सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर के नीचे फोर आवर कैंडल क्लोजिंग देंगे। उसके ऊपर जब तक है तब तक मार्केट मेरे हिसाब से बुलिश रहनी चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे क्रैश के चांसेस नहीं होने चाहिए उतने। नेक्स्ट बात करें इथेरियम के बारे में, तो इथेरियम को लेकर दो बड़ी न्यूज़ है। पहली न्यूज़ है कॉइनबेस की साइड से। कॉइनबेस का मानना है कि यहाँ पे इथेरियम के अंदर एक बड़ा अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है कभी भी, एंड वो जल्दी देखने को मिलेगा इसी मंथ के अंदर या आने वाले मंथ के अंदर। कॉइनबेस ने सीधे सीधे यहाँ पे बोल दिया है ether has the potential to surprise to the upside, यानी कि सरप्राइज करेगा एकदम से लोगों को ये अपसाइड मूवमेंट देके, एंड वो शायद हमें इसके ईटीएफ अप्रूवल पे देखने को मिले, because chances are very high कि इस मंथ के अंदर कुछ ना कुछ हमें ईटीएफ को देख के न्यूज़ मिलने वाली है। अब वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो वो नहीं पता, बट मिलेगी ज़रूर। ऑल्सो यहाँ पे अगर इस मंथ के अंदर अप्रूवल नहीं मिलता है, फिर अगले मंथ की यहाँ पे हम लोग वेट करेंगे कि जून मंथ के अंदर हमें ईटीएफ का अप्रूवल देखने को मिले। जैसे कि बिटकॉइन के अंदर चीज़ें चल रही थी, लगभग दो तीन महीने लग गए थे अप्रूवल मिलने में, वैसे ही इथेरियम को भी यहाँ पे टाइम लग सकता है, बट इन the end जब अप्रूवल मिलेगा वहाँ पे इथेरियम काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता हुआ हमें दिख सकता है। तो इथेरियम के ऊपर इस समय पर नजर रखनी है, ऑलरेडी फॉलिंग वेज को ये ब्रेकआउट कर चुका है। अभी करंटली एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है three thousand one hundred sixty dollar के आसपास की। जैसे ही ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेकआउट होगा, that means कि three thousand one hundred fifty eight dollar जो आप ये लेवल देख रहे हो, इसके ऊपर फोर आवर कैंडल या डेली कैंडल क्लोजिंग होगी, तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ से इथेरियम का इजीली मैं मान के चल रहा हूँ फोर थाउजेंड डॉलर रह सकता है। तो नजर रखना इसके ऊपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस लेवल को ये ब्रेकआउट करे। नाउ इन द लास्ट आ जाते हैं आप लोगों के क्वेश्चंस के ऊपर। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपने पूछे थे पाइट कॉइन को लेके के शॉर्ट कर लें, टेलीग्राम पे एंट्री, और यहाँ पे बहुत सारे नोट कॉइन एक्सआर भी पूछे थे, उन सबका आंसर आपको यहाँ पे मिलेगा। स्टार्ट करते हैं आवे कॉइन के साथ। आवे कॉइन को इस समय आप देख सकते हो, यहाँ पे जो इस समय पे सपोर्ट एरियाज का है वो 78.14 डॉलर का है। अभी जिस हिसाब से यहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा है डेली चार्ट के अंदर बॉलिंजर बैंड के एसएमए से, बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पे रहेंगे कि इस लेवल तक गिर के प्राइस आ जाए, which is 78.14। तो और हम बोल सकते हैं यहाँ पे जिस हिसाब से आवे कॉइन एक रेंज के अंदर फंसा हुआ है, यहाँ पे एंट्री तभी बनेगी जब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आएगा, या फिर इसके अंदर एंट्री तब बनेगी जब ये अपने एक्चुअल सपोर्ट के ऊपर गिर के आएगा, देन यहाँ पे एक बुलिश ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन करेगा। अदरवाइज इसके अंदर अगर आपको शॉर्ट करना है तो यहाँ पे 78.14 डॉलर का लेवल जैसे ही ब्रेक होता है यहाँ पे शॉर्ट करना है उस समय पे जाया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पे एस कॉइन को लेकर, ये कॉइन अभी अपने ऑल टाइम लो के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ पे प्राइस सपोर्ट लेता हुआ हमें दिख जाएगा अगर बीटीसी अपसाइड मूव करता है। बट अगर ये लेवल यहाँ पे ब्रेक हो गया तो एस कॉइन के अंदर काफी बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है, इसलिए मैं पर्सनली इसके अंदर इन्वेस्टेड नहीं हूँ। जिस हिसाब से ये कैंडल बनी है थोड़ी सी बियरिश है, अगर आप शॉर्ट करना चाहते हो यहाँ पे शॉर्ट करके 5.1 डॉलर का स्टॉप लॉस लगाया जा सकता है एंड टारगेट हम यहाँ पे मैक्सिमम लेके जा सकते हैं, बिकॉज जब फॉल करना कॉइन स्टार्ट करता है तो कहाँ पे रुकेगा किसी को नहीं पता होता। नेक्स्ट क्वेश्चन था एमबॉक्स को लेके, जो करंटली डेली चार्ट के अंदर आप देख सकते हो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्मेशन यहाँ पे कर रखा है। अगर ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल अपसाइड ब्रेक होता है तो यहाँ पे एंट्री का मौका बनेगा, वहीं डाउन साइड ब्रेक होता है तो यहाँ पे एक शॉर्ट एंट्री बन सकती है जिसका टारगेट हम 0.2684 का लेके चल सकते हैं पहला, बिकॉज ये काफी अच्छा सपोर्ट एरिया रहा है यहाँ पे एमबॉक्स कॉइन के लिए। वहीं अपसाइड में ब्रेकआउट करता है तो अपसाइड में इसका जो टारगेट रहेगा आराम से मुझे लगता है कि हम लेके चल सकते हैं 0.5 डॉलर के ऊपर का, जो कि काफी अच्छा टारगेट रहेगा मिड टर्म के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। बाकी एमबॉक्स मेरे पोर्टफोलियो के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए है, वन डॉलर के आसपास इसका मेरा टारगेट है। इन तीनों लेवल्स के ऊपर मैं एक्युमुलेशन इसकी कर रहा हूँ एमबॉक्स की लॉन्ग टर्म के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन था एमओवीआर कॉइन को लेके, जो कि करंटली आप देख सकते हो एक राइजिंग चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर राइजिंग चैनल या फिर बियर फ्लैग ये नीचे की साइड ब्रेकडाउन होता है तो यहाँ पे एक शॉर्ट की एंट्री बनेगी। अभी भी जिस हिसाब से कैंडल्स बनी है शॉर्ट लिया जा सकता है। स्टॉप लॉस यहाँ पे अपना लगा लेना सेवनटीन डॉलर के ऊपर अगर आप शॉर्ट के अंदर इंटरेस्टेड हो, एंड टारगेट मुझे लगता है आराम से नाइन पॉइंट या फिर टेन डॉलर का सीधे सीधे हम लेके चल सकते हैं मूवर कॉइन के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पे सिया कॉइन या एससी कॉइन। यहाँ पे आप देख सकते हो जो अ, सिया कॉइन है वो करंटली ट्रेंड लाइन से रिएक्शन ले रहा है। अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करेगा तो यहाँ पे एंट्री बनेगी, same as other alt coin trend line से जिस हिसाब से रिएक्शन ले रहा है यहाँ तक गिर के आ सकता है zero point zero zero six four three three तक, एंड यहाँ पे आके अगर ग्रीन कैंडल दी तो यहाँ पे दूसरा एंट्री का मौका बनेगा। या तो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट करे या एक्चुअल सपोर्ट के ऊपर आए, दोनों में से एक चीज हो तो उसके बाद ही इसके अंदर एंट्री बनेगी। अदरवाइज अभी के लिए कोई एंट्री नहीं बन रही बिकॉज रिजेक्शन ले रहा है, तो यहाँ पे डाउन साइड आने के चांसेस अभी ज्यादा बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एप कॉइन को लेके, जो गेमिंग इकोसिस्टम का पार्ट है। करंटली ये ट्रेड कर रहा है एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर। इसके अंदर भी अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आएगा उसके अकॉर्डिंगली ही यहाँ पे हम ट्रेड करेंगे। जैसा भी यहाँ पे ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आएगा मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा तो क्या करो यार, अभी जाके ज्वाइन करो। डिस्क्रिप्शन और बायो दोनों के अंदर लिंक दे रखा है, बिल्कुल फ्री है। वहां पे मैं Trades वगैरह शेयर करता रहता हूँ रेगुलरली। उसके बाद फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन था पाइथ कॉइन को लेके, जिसके अंदर काफी लोग पूछ रहे थे क्या शॉर्ट कर लें। तो करंटली जिस हिसाब से इसकी अनलॉकिंग होनी है, सिर्फ देख सकते हो यहाँ पे आ, कुछ घंटे ही बचे हैं अनलॉकिंग में, एक दिन छह घंटे के आसपास बचा है पाइथ कॉइन की अनलॉकिंग में। और यहाँ पे इसने डेली चार्ट के अंदर एक सपोर्ट को रिटेस्ट बना लिया है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू दिस चार्ट, यहाँ पे अकॉर्डिंग टू बॉलिंजर बैंड इसके अंदर शॉर्ट एंट्री बन रही है।
टारगेट अभी हम डिसाइड नहीं कर सकते कि कितना लेके चलना है कितना नहीं लेके चलना है, but according to this chart आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो एक बियरिश कैंडल फॉर्मेशन हुई है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के ऊपर, जिसके हिसाब से एक शॉर्ट एंट्री यहाँ पे बनाई जा सकती है। ये शॉर्ट एंट्री मुझे लगता है अच्छा प्रॉफिट दे सकती है आने वाले चौबीस घंटे के अंदर, तो चाहो तो ले सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने पर्सनली सिर्फ एक ही शॉर्ट ट्रेड ली है आज के लिए, वो है पाइथ कॉइन के अंदर। अदरवाइज मेरी एक बाय एंट्री है वो है बिटकॉइन के अंदर। फिर नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आ जाता है माना कॉइन यानी कि डिसेंट्रलैंड, जो अभी के लिए तो हमें बुलिश देखने को मिल रहा है। जिस हिसाब से ट्रेंड लाइन का ऑलमोस्ट यहाँ ब्रेकआउट आ चुका है, इसके अंदर एक रैली आ सकती है। अगर आप एंट्री लेना चाहते हो इसके अंदर बना सकते हो स्पॉट की, because अपने बॉटम के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो लॉन्ग टर्म में भी होल्ड करते हो तो बुरा प्रोडक्ट नहीं है, आराम से वन डॉलर के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा आपको लॉन्ग रन के अंदर जब ऑल सीजन आएगा। उसके बाद फिर डॉट कॉइन हमारे पास आ जाता है जो करंटली एक रेंज मूवमेंट के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर ये रेंज को ऊपर की साइड ब्रेकआउट करेगा 7.48 के ऊपर यहाँ पे डेली कैंडल क्लोजिंग करके देगा तो यहाँ पे एक एंट्री बनेगी। उससे पहले एंट्री लेना इस कॉइन के अंदर रिस्की रहेगा पोलकाडॉट में। फिर हमारे पास डोज कॉइन आ जाता है जो अगेन एक रेंज मूवमेंट के अंदर ट्रेड कर रहा है। करंटली इसका जो सपोर्ट एरिया है जहां से जंप आने के चांसेस बनेंगे 0.12812 का है। अगर यहाँ तक प्राइस आए एक अच्छा सपोर्ट ले तो एंट्री बनेगी, उससे पहले एंट्री लेना रिस्की रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास एक्सआरपी कॉइन जो एक असेंडिंग ट्रायंगल फॉर्मेशन यहाँ पे कर रहा है। अगर असेंडिंग ट्रायंगल ऊपर की साइड ब्रेकआउट करता है 0.552 इसके ऊपर यहाँ पे डेली कैंडल क्लोजिंग होती है तो ही एंट्री यहाँ पे बनेगी। लास्ट में हमारे पास नोट कॉइन आ जाता है, इसको अगर हम वन आवर चार्ट के अंदर देखें तो अभी इसको स्टेबलाइज होने दो। मेरे हिसाब से जब ये स्टेबल हो जाएगा एक टोटली साइडवेज मूवमेंट के बाद तो इसके अंदर जब ब्रेकआउट आएगा तो एंट्री लेने का मौका बनेगा। अभी थोड़ा इसको स्टेबल होने दो, लोग प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं जिनको भी फ्री में ये कॉइन यहाँ पे मिला है। इन the last यही चीज़ बोलूँगा, ज़्यादातर कॉइन इस लेवल के ऊपर है जहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बनता, वहाँ ब्रेकआउट करेंगे या ब्रेकडाउन करेंगे तो ट्रेड हमें देखने को मिलेगा। बट हमारे पास सिर्फ एक ऐसा कॉइन था इसके अंदर ट्रेड बन रहा था, वो मैंने आपको बता दिया, जो कि था हमारा पाइट कॉइन जिसके अंदर शॉर्ट ट्रेड बन रहा था। अदरवाइज अगर आपको लॉन्ग करना है तो फिर मेरे हिसाब से पाइट कॉइन मत देखना, लॉन्ग करने के लिए बिटकॉइन को देखना, because bitcoin dominance काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिल रहा है इस समय के लिए। ऑल्सो आप इथेरियम क्लासिक या फिर ऐसे कॉइन्स को देख सकते हो जिनके इवेंट आने वाले हैं, सोलाना हो गया, इथेरियम क्लासिक हो गया, ये सारे अच्छे परफॉर्म करते हुए देख सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में ये अपडेट था, नेक्स्ट वीडियो के अंदर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए ध्यान रखो, गुड बाय, टेक केयर।